Hello friends, welcome in my YouTube channel radiology technical. Friends, आज हम Thorax की एनाटॉमी के बारे में बात करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और radiology technical चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Anatomy of thorax. Friends, आप इस डायग्राम में देख सकते हैं कि यह thoracic cage होता है और इस thoracic cage को चेस्ट कैविटी भी कहा जाता है। जो thoracic cage होता है वह तीन चीज़ों से मिलकर बना होता है। फर्स्ट है थोरेसिक वर्टिब्राई, सेकंड है रिब्स, थर्ड नंबर है स्टेर्नम। चेस्ट या Thorax नेक और एब्डोमेन के बीच का पार्ट होता है। thoracic cage में heart, lungs, great vessels, oesophagus और ट्रेकिया होते हैं। पहले अपन रिब्स के बारे में जान लेते हैं। thoracic cage में 12 जोड़ी रिब्स होती है। यह टोटल 24 रिब्स होती है। इस डायग्राम में आप देख सकते हैं रिब्स की एक जोड़ी राइट साइड होती है और दूसरी जोड़ी लेफ्ट साइड होती है और यह टोटल 24 रिब्स होती है। इस डायग्राम में राइट साइड वाली जोड़ी के नंबर्स भी लगाए हुए हैं। यह रिब्स पोस्टेरियरली मतलब पीछे की ओर थोरेसिक वर्टिब्रा से जुड़ी होती है और एंटीरियरली मतलब सामने से स्टेर्नम से जुड़ी होती है। जो फर्स्ट सेवन रिब्स है उसे ट्रू रिब्स कहा जाता है क्योंकि यह स्टेर्नम से जुड़ी होती है, और जो लास्ट फाइव रिब्स होती है उसे फॉल्स रिब्स कहा जाता है क्योंकि यह स्टेर्नम से जुड़ी नहीं होती है। ऊपर की थ्री रिब्स छोटी होती है और नीचे की रिब्स बड़ी होती है। अब बात करते हैं कि रिब्स का काम क्या होता है। रिब्स हार्ट व लंग्स को प्रोटेक्ट करती है। अब स्टेर्नम बोन के बारे में जान लेते हैं। इसे ब्रेस्ट बोन भी कहा जाता है। जो स्टेर्नम बोन होती है वह फ्लैट बोन होती है और इसकी लेंथ 15 सेंटीमीटर होती है। यह चेस्ट के मिड में स्थित होती है। स्टेर्नम बोन के थ्री पार्ट होते हैं। फर्स्ट है मैन्यूब्रियम, सेकंड है बॉडी, थर्ड नंबर है जिफॉइड प्रोसेस। जो मैन्यूब्रियम पार्ट होता है उससे क्लेविकल और फर्स्ट रिब्स जुड़ी होती है। सेकंड नंबर पार्ट होता है बॉडी। इस पार्ट को मेसोस्टेर्नम भी कहा जाता है। इस पार्ट से रिब्स सेकंड से सेवन रिब्स जुड़ी होती है। थर्ड नंबर होता है जिफॉइड प्रोसेस। इसे मेटास्टेर्नम भी कहा जाता है। अब Thorax में स्थित सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट लंग्स की बात करते हैं। जो लंग्स होते हैं वह कौन शेप के होते हैं? जो लंग्स होते हैं वह बॉडी का सेकंड सबसे बड़ा होलो स्पेस मतलब खोखला स्पेस होता है और बॉडी में फर्स्ट होलो स्पेस एब्डोमेन होता है।
ह्यूमन बॉडी में दो लंग्स होते हैं, एक राइट साइड और एक लेफ्ट साइड, और इन दोनों लंग्स को मीडियास्टिनम के द्वारा अलग किया जाता है। राइट लंग्स में थ्री लोब्स होते हैं, अपर लोब्स, मिडल लोब्स और लोअर लोब्स। और लेफ्ट लंग्स में दो लोब्स होते हैं, अपर लोब्स और लोअर लोब्स। जो लंग्स होते हैं वह ट्रेकिया से कनेक्टेड होते हैं। जब हम सांस लेते हैं तो लंग्स फैलते और सिकुड़ते हैं। अब लंग्स का मेन काम क्या होता है उसके बारे में जानते हैं। जो लंग्स होते हैं वह बाहर के एनवायरनमेंट से हवा लेकर ब्लड में मिलाते हैं और ब्लड को प्योर करते हैं और ब्लड से CO2 मतलब कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करके उसे बाहर निकालते हैं।